विंटर सीज़न में फ्रेश मेथी के साग खूब मिलते हैं। तो चलिए आज मैं आपके लिए मेथी के साग वाले चिकन की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसको कि मैंने फ्रेश मेथी के पत्तों से बनाया है। Hey guys, welcome to my channel Shweta's Zayka. तो गाइस, आज मैं आपके लिए ये जो मेथी चिकन की रेसिपी लेके आई हूँ ना, ये बहुत ही अमेजिंग बनती है और बहुत हेल्दी होती है, बहुत टेस्टी होती है। तो चलिए इसे बनाते हैं, लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ में बेल आइकन पे प्रेस ज़रूर करें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और उसके साथ साथ आप मुझे फेसबुक और इंस्टा पे फॉलो भी कर सकते हैं। फेसबुक और इंस्टा की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो देखिए ये चिकन कितने लाजवाब लग रहे हैं ना, है ना, ये बढ़िया लग रहा है। और ये बहुत ही हेल्दी होते हैं, बहुत टेस्टी होते हैं, क्योंकि इसको हमने मेथी का साग डाल के बनाया है। तो आप इस तरह से बना सकते हो और आपको बहुत मज़ा आएगा। तो इसके लिए मैंने क्या किया है, मैंने ये एक किलो चिकन लिया है जिसको मैंने अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। अब मैंने एक बोल में वन फोर्थ कप दही ले ली है। तो ये फ्रेश दही है बिल्कुल। और साथ साथ मैंने two tablespoon ginger garlic paste डाल दिया है और मैंने टू टीस्पून हल्दी पाउडर डाला है इसमें। साथ में टू टीस्पून मैंने गरम मसाला पाउडर डाला है और उसके साथ साथ टू टीस्पून मैंने कश्मीरी रेड चिली पाउडर भी ऐड किया है इसमें। और मैं टू टीस्पून ही कोरिएंडर सीड पाउडर भी इसमें ऐड कर रही हूँ। साथ में अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक आप ऐड कर लीजिए और इसको अच्छे से मिक्स करिए। तो इसमें हमको चिकन को मैरिनेट करना है, इसलिए इसको पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। तो ये मिक्स हो चुका है। अब मैं इसमें जो चिकन पीसेस हैं वो इसमें डाल दूंगी। तो ये मैंने सारे चिकन पीसेस इसमें डाल दिए हैं और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी, अच्छे से कोटिंग हो जाए ताकि चिकन के ऊपर। और इसे मैं आधे से एक घंटे के लिए छोड़ दूंगी। आप जल्दी है तो आप आधे घंटे में, नहीं तो एक घंटे आप इसको छोड़ सकते हो। तो इसमें मैंने कढ़ाई ले ली है और इसमें मैंने half cup mustard oil add कर दिया है। साथ में मैं ये वन टीस्पून जीरा ऐड कर रही हूँ और इसके साथ साथ तेज़पत्ता, दालचीनी, बड़ी इलायची और इसके साथ साथ मैंने ये रेड चिली, साबुत रेड चिली जो है वो ऐड कर दी है। अब मैंने इसमें ये कटे हुए प्याज जो है तीन से चार बड़े साइज़ के कटे हुए प्याज इसमें ऐड कर रही हूँ। और इस प्याज को हमें ब्राउन कर लेना है, अच्छा गोल्डन ब्राउन कर लेना है।
तो देखिए प्याज अब ब्राउन हो चुके हैं। तो अभी हमने जो चिकन मैरिनेट करके रखा था ना, वो मैं इसमें डाल दूँगी। तो मैंने ये चिकन ऐड कर दिया इसमें। अब मैं इसको कवर करके पाँच से दस मिनट के लिए कवर कर रही हूँ और बीच बीच में मैं इसको चलाती रहूँगी। तो देखिए मैंने इसे खोल लिया है, तो चिकन ने ये पानी छोड़ दिया है। तो मैं इसमें ढाई सौ ग्राम के आसपास ये फ्रेशली चॉप्ड मेथी के पत्ते ऐड कर रही हूँ। आप थोड़े कम ज़्यादा कर सकते हो, मेरे पास इतने ही थे तो मैंने इतने ही ऐड किए। आप चार सौ पाँच सौ ग्राम के आसपास भी ऐड कर सकते हो, बहुत अच्छा फ्लेवर और आएगा इसमें। तो मैंने ये ग्रीन चिली भी कट करके ऐड कर दी, ये होल ग्रीन चिली ऐड की है। अगर आपको बहुत तीखा नहीं बनाना है तो आप ग्रीन चिली स्किप भी कर सकते हो। तो इस तरह से हमें इस तरह से इसको चलाते रहना है और इसी तरह से हमें इसे पकाना है। तो अभी मैं इसमें जो है देसी घी ऐड करूँगी। तो मैंने इसमें ये दो चम्मच देसी घी ऐड कर दी है। देसी घी से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इस चिकन में। तो इसे हमें जो है अच्छे से इसी तरह से खोल के पकाना है और इसे तब तक पकाना है जब तक ये ऑयल साइड से ना छोड़ दे। और इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। जैसे ही ये ऑयल छोड़ेगा इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो हमें इसे अच्छे से ऐसे ही पका लेना है। तो देखिए अब थोड़ा थोड़ा ये ड्राई होना स्टार्ट हो गया है और इसने कलर भी चेंज हो गया है। अब ये ड्राई हो चुका है। तो आपको इतनी ग्रेवी रखनी है तो आप इतनी रख सकते हो, या फिर आप इसको थोड़ा सा और ड्राई कर लो। तो मैं थोड़ा सा और ड्राई किया है क्योंकि इसे आप रोटी या नान से खाओगे ना तो ये बहुत मज़ा आएगा इसको खा के। तो चलिए देख लेते हैं हमारे ये चिकन कैसे बने हैं। तो ये देखिए बने हैं ना ज़बरदस्त चिकन ये। तो आप ये वाला चिकन घर में ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी ये वाली रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए गाइस, मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye guys.